हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करेंगे odd loop की, कि loop control structure में odd loop क्या होते हैं और इन पे बेस्ड हम कैसे प्रोग्राम बनाते हैं। तो देखिए, अभी तक जो हम लोगों ने loop स्ट्रक्चर में जो for loop और while loop पढ़ा था, for loop और while loop के जो प्रोग्राम हम लोगों ने अभी तक पढ़े हैं, उसमें आपने एक चीज़ देखा होगा कि ये प्रोग्राम loops के अंदर के जो स्टेटमेंट है उनको एग्जीक्यूट करते हैं जितनी बार हम चाहते हैं within a finite number of times. जैसे हमने कहा, से हमने यहाँ पे कंडीशन दी कि for से i is equal to one, i less than equal to five और आई प्लस प्लस, और for के अंदर हमने दे दिया से do this and this and so on. तो इसमें क्या होगा कि ये जो स्टेटमेंट है ये i equal to one two three four five, तो ये, ये जो loop है ये स्टेटमेंट्स पांच बार एग्जीक्यूट होंगे। ठीक, ऐसे ही while में अगर मान लीजिए इसी को हम while से बनाते हैं तो मान लीजिए हमने ऊपर डिक्लेयर कर दिया integer i equal to one और फिर हमने कहा while i is less than equal to five, i जब तक फाइव से छोटा है, फिर हमने यहाँ पे दे दिया do this, ठीक है, एंड this एंड दिस, जो भी स्टेटमेंट्स आपको देने हैं, और फिर हमने यहाँ पे दे दिया आई प्लस प्लस या i equal to I plus one. ठीक है, तो अब इसमें क्या होगा कि ये statement i equal to one से शुरू होगा, फिर ये एग्जीक्यूट होने के बाद आई की वैल्यू टू हो जाएगी, फिर चेक करेगा, दोबारा एग्जीक्यूट होगा, फिर थ्री हो जाएगी, फिर चेक करेगा, फिर फोर हो जाएगी, फिर चेक करेगा, फिर फाइव हो जाएगी, फिर चेक करेगा, और जैसे ही सिक्स होगी ये loop बंद हो जाएगा। तो इसमें क्या है कि हमें पता है कि loop जो है फाइव टाइम्स, इसमें भी हमको पता है एग्जीक्यूट हो रहे हैं और इसमें भी पता है। लेकिन कुछ प्रोग्राम ऐसे होते हैं in real life programming, one come across a situation when it is not known beforehand how many times the statements in the loop are to be executed. यानी रियल लाइफ प्रोग्रामिंग में कुछ कंडीशंस ऐसी होती है जिसमें प्रोग्रामर को नहीं मालूम है कि कितनी बार loop चलाना है, वो डिपेंड करता है सिचुएशन पे, उस समय की सिचुएशन पे। तो उसमें जो number of repetition of the loop है वो फिक्स नहीं होता है, वो एक बार भी चल सकता है, दस बार भी चल सकता है, दस हज़ार बार भी चल सकता है। It all depends on the at that time situation. तो इस तरह के loop को क्या बोलते हैं, इस तरह के loop को odd loop बोलते हैं। अब इस कंडीशन को आप एक एग्जाम्पल के साथ समझ सकते हैं कि मान लीजिए हमने कहा कि हम कोई प्रोग्राम बनाते हैं, ठीक है, उसमें हम किसी नंबर को एंटर करते हैं और नंबर तब तक और उसका स्क्वायर निकालते हैं, ठीक है, और कितने नंबरों का निकालना ये डिफाइंड नहीं है, जब तक हम चाहें तब तक निकालें और जब हम रोकना चाहें उसको रोक दें। तो इस तरह के प्रोग्राम को बनाने के लिए मान लीजिए हमने कहा कि से पहले हमने कमेंट लाइन समझने के लिए लिख दी कि execution of loop, execution of loop for an unknown number of times, unknown number of times, मतलब loop उसमें कितनी बार चलेगा ये यूजर को या ये प्रोग्रामर को डिफाइंड नहीं, जब तक यूजर चाहेगा उतनी बार वो loop चलता रहे और जब यूजर चाहेगा कि loop बंद हो जाए वो loop बंद हो जाएगा। ठीक है, तो ये प्रोग्राम कैसे बनेगा सिंपली आप ये समझिए। मान लीजिए हमने कहा यहाँ पे हमने लिया मेन, ठीक, अब यहाँ पे हमने कोई कैरेक्टर लिया तो कैरेक्टर डिफाइन किया हमने कैरेक्टर, यहाँ पे हमने लिखा चॉइस, ये वेरिएबल का नाम रखा हमने चॉइस और इसको इनिशियलाइज कर दिया हमने y, ठीक, और फिर हमने कहा इंटीजर कोई नंबर ले, नम ले लिया हमने वेरिएबल। अब हमने क्या किया कि जब तक, यानी हमने लिखा while चॉइस जो है जब तक यानी इक्वल टू क्या है y है, तब तक आपको क्या करना है, ये जो हम इसके अंदर लिख रहे हैं ये, ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा। तो प्रिंट एफ हमने कहा enter number, enter a number, scan F किया हमने, परसेंटेज डी चूंकि ये इंटीजर टाइप है, एम परसेंट और नम। ठीक, तो पहले चॉइस क्या है वाई, स्क्रीन पे आएगा एंटर ए नंबर, नंबर हमने एंटर कर दिया। अब इसके बाद इसका स्क्वायर निकालना है, तो हमने कहा कि प्रिंट एफ, फिर हमने यहाँ लिखा परसेंटेज डी, ठीक है, और कॉमा यहाँ पे हमने लिख दिया नम इंटू नम, यानी जो नंबर हमने एंटर किया उसका स्क्वायर प्रिंट हो गया। अब उसके बाद अगर हम अगला नंबर, तो हमने यहाँ पे लिखा प्रिंट एफ से अगली लाइन में लिखना है तो स्लैश एन पहले लगा दिया, want to enter another number, तो यहाँ हमने लिखा want to enter another number, कि आप और कोई नंबर इनपुट करना चाहते हैं। अगर यस करेंगे, अब यहाँ पे हम लेंगे स्कैन एफ, और स्कैन एफ हमने किसमें किया, परसेंटेज सी में, चूंकि यहाँ पे ये करेक्टर टाइप है तो परसेंटेज सी में हमने चॉइस को एंटर करा दिया, सी एच ओ ये चॉइस, ठीक। और यहाँ पे while बंद कर देंगे। अब क्या होगा कि देखिए प्रोग्राम एग्जीक्यूट होगा तो सबसे पहले कहेगा enter a number, enter a number. मान लीजिए हमने एंटर किया फोर, तो फोर एंटर करने के बाद क्या होगा, प्रिंट एफ हो जाएगा, तो इसी लाइन में हो जाएगा तो सिक्सटीन आ जाएगा ऐसे। अगर नेक्स्ट लाइन में सिक्सटीन लाना है आपको, यहाँ की बजाय आप यहाँ चाहते हैं तो आप यहाँ पे स्लैश एन इंट्रोड्यूस कर दीजिए तो सिक्सटीन आ गया। अब इसके बाद मैसेज आएगा want to enter another number, क्या आप नेक्स्ट नंबर इनपुट करना, अनदर नंबर इनपुट करना चाहते हैं। अब अगर हम यहाँ पे कीबोर्ड से यस देंगे तो फिर से ये लाइन आ जाएगी एंटर ए नंबर। और अगर यस के अलावा और कुछ भी हमने, मान लीजिए हमने नो दे दिया या और कोई भी की दबा दी, पी दबा दिया या क्यू, मतलब वाई को छोड़ के और कुछ भी दबा दिया, तो ये loop चलना बंद हो जाएगा। तो इस तरह के प्रोग्राम में क्या होता है कि कितनी बार loop चलना है ये प्रोग्रामर को नहीं मालूम है, ये यूजर के ऊपर है कि वो जब तक नंबर इनपुट करता जाएगा तब तक ये loop चलेगा। और जैसे ही वो वाई की बजाय कोई और करेक्टर एंटर कर देगा, चाहे नो कर दे एन, चाहे पी, चाहे Q, A, B, C, D, मतलब वाई के अलावा कोई भी करेक्टर वो इनपुट करेगा तो ये loop चलना बंद हो जाएगा। तो इस तरह के loop को क्या बोलते हैं, इस तरह के loop को odd loop बोलते हैं। और this type of loop is very useful अगर हमको कुछ ऐसा प्रोग्राम बनाना है जिसमें loop को कितनी बार चलाना है या किन्हीं किसी स्टेटमेंट को या कुछ स्टेटमेंट्स को कितनी बार हमें रिपीट करना है, ये हम डिसाइड ना हो तो ठीक है। तो फिर क्या होगा कि उस केस में वो odd loop कहलाएगा। जैसे मान लीजिए एक एग्जाम्पल और हम ले लेते हैं, सपोज कीजिए एक और हम प्रोग्राम बनाते हैं और इसको हमने लिखा कि आपको समझने के लिए हम यहाँ पे लिख रहे हैं कमेंट लाइन में कि program will execute till sum of two numbers entered is less than hundred. ठीक है, अब ये हमें ऐसा प्रोग्राम बनाना है कि दो नंबर हम इनपुट करेंगे और ये प्रोग्राम तब तक रन करेगा जब तक उन दोनों नंबरों का सम सौ से छोटा है। ठीक, अब हमने क्या किया, हमने यहाँ किया मेन यहाँ हमने डिक्लेयर किया इंटीजर, मान लीजिए x एक नंबर ले लिया, y एक नंबर ले लिया, और इनका सम हमने लिख लिया ऐसे सम, ठीक है, या चाहे तो आप, ठीक है, ये हमने डिक्लेयर कर दिया। अब हमने क्या किया, हमने ये किया कि पहले आप इसको इनिशियलाइज कीजिए, ठीक है। तो हमने कहा मान लीजिए इनिशियली चाहे तो ये डिक्लेरेशन में ही इनिशियलाइज कर दीजिए। हमने कहा integer x equal to zero, y equal to zero, और सम को हमने यहाँ पे लिख दिया सम इक्वल टू ज़ीरो। इस तरह आपने यहीं पे इनिशियलाइज कर दिया, या इसको पूरा जैसे कायदे से लिखते हैं, मान लीजिए यहीं पे इनिशियलाइज करके तो हम कायदे से लिख देते हैं इसको। हमने डिक्लेयर किया integer x equal to zero, ठीक है, y equal to zero, sum equal to zero, ये डिक्लेयर कर दिया। अब हमने यहाँ पे कंडीशन दी while sum is less than equal to hundred, जब तक सम सौ से छोटा है तब तक क्या कीजिए, हमने यहाँ का printf enter two numbers, दो नंबर एंटर कीजिए, एक एक करके भी करा सकते थे, हमने डायरेक्ट ही दे दिया। स्कैनएफ किया, परसेंटेज डी परसेंटेज डी, यहाँ लिखा हमने एम्परसेंड एक्स एम्परसेंड वाई, दो नंबर एंटर करा दिया। अब यहाँ हमने लिखा sum equal to x plus y, ठीक है, और यहाँ पे हमने डिक्लेयर, यहाँ पे दे भी दिया आपको कि printf the sum of two numbers is equal to percentage d quotes closed comma sum. ये देखिए, अब इसमें क्या होगा कि जब प्रोग्राम एग्जीक्यूट होना शुरू होगा तो इनिशियली सम ज़ीरो है तो zero is less than hundred, यहाँ पे आएगा एंटर टू नंबर। अब जैसे दो नंबर हमने मान लीजिए एंटर किया से ट्वेंटी फाइव और से थर्टी, तो सम कितना आएगा, फिफ्टी फाइव आएगा, तो ये डिस्प्ले हो जाएगा the sum of two number equal to fifty five, और फिर कंट्रोल जाएगा यहाँ पे, तो fifty five is less than hundred, दोबारा से फिर ये लाइन आएगी। फिर हमने एंटर किया मान लीजिए थर्टी और सिक्सटी, टोटल कितना हुआ नाइन्टी। फिर ये डिस्प्ले होगा कि the sum of two number is equal to ninety, फिर से ये लाइन आएगी। और अब मान लीजिए किसी ने एंटर किया फोर्टी और प्लस एट्टी, अब सम कितना आएगा वन ट्वेंटी। अब आएगा the sum of two number equal to one twenty, और यहाँ पे चेक करेगा तो one twenty is not equal to less than equal to hundred, तब ये loop चलना बंद हो जाएगा। तो इस तरह के लूप्स जिनका नंबर ऑफ, जिनका जो रिपीटिशन है कि वो loop कितनी बार चलेंगे या उसके अंदर के स्टेटमेंट कितनी बार रिपीट होंगे, कितनी बार एग्जीक्यूट होंगे, ये डिसाइड नहीं रहता है। इस तरह के LOOPS को odd loop कहते हैं। तो आई होप कि आपको ये क्लियर हो गया होगा, आपको प्रोग्रामिंग धीरे-धीरे सारी चीज़ें क्लियर हो रही होंगी। अगर कोई डाउट्स या कन्फ्यूजन रह जाता है तो प्लीज़ कमेंट लाइन में कमेंट करके पूछिए, और अगर आपको वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको तुरंत मिल जाए। Thank you.